हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी लोग। Fantasy Talent HuB में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों टी टेन मैचेस में हम लगातार कमाल करते आए हैं और आज फिर से करने की तैयारी है। दोस्तों इस वीडियो में हम कवर करेंगे kch और bbs के बीच होने वाले आज के पहले T10 match को। और दोस्तों बता दें कि यहाँ पर एक जो टीम है उसके आपको कुछ कम प्लेयर्स के रिकॉर्ड मिलेंगे क्योंकि बहुत सारे प्लेयर्स नए हैं जिनके रिकॉर्ड्स नहीं मिल पाए। बाकी जो लास्ट मैच के प्लेयर्स हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे कि उनमें से कौन से प्लेयर बेहतर है और आपकी टीम में जगह बनाएंगे और क्यों जगह बनाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं, लेकिन अगर आप लोग चैनल पर नए हो, स्क्रॉल करते हुए यहाँ तक पहुंचे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, जिससे अगली बार आपको वीडियो को ढूंढना ना पड़े। और साथ ही साथ दोस्तों बेल आइकन पर प्रेस कर देना। और जो हमारा फाइनल अपडेट है दोस्तों, Final team तो आपको Telegram पर ही मिल पाएगी, तो उसके लिए आपको क्या करना है, Toss के बाद के लिए आप जो Final team अगर चाहते हैं तो Telegram को ज्वाइन कर लेना, Link डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। आप चाहें तो सर्च भी कर सकते हैं। सर्च करने के लिए बस आपको इतना सा लिखना है FTH877। दोस्तों ध्यान रखना, बहुत सारे फेक चैनल मिलेंगे और फेक चैनल से बचने के लिए बस आपको इतना ध्यान रखना है कि हमारे इतने सब्सक्राइबर हैं, ज़्यादा नहीं है, इतने से हैं, लेकिन दोस्तों सब बेस्ट हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों वेन्यू के बारे में। मैच होगा दोस्तों यहाँ पे बेयर क्रिकेट ग्राउंड में। अगर पिच के बारे में बात करें तो एक बैलेंस विकेट आपको देखने मिलेगा, लगभग 80 से लेकर 100 के आसपास तक आप स्कोर देख सकते हो। अब 80 कौन सी टीम करेगी, 100 कौन सी करेगी, ये तो हम आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन यहाँ पर आप देखें चार मैचेस खेले गए जिनमें से दो बार पहले, दो बार सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने मैच को विन किया है। लास्ट ईयर जो kch की टीम थी उसने दो मैचेस को विन किया था आखिरी पांच मैचेस में से, और तीन मैचेस वो हारी थी। और जो bbs की टीम है दोस्तों वो लगातार विन करती आ रही है, थोड़ी सी स्ट्रांग टीम आपको नजर आएगी। इस सीजन में अभी तक kch ने कोई मैच नहीं खेला, लेकिन bbs अपना पहला मैच खेल चुकी है। तो यहाँ अगर देखा जाए तो bbs ने जो पहला मैच था वो छह रनों से हार गई थी, लेकिन जो दूसरा मैच, मतलब जो पहला मैच था वो सात विकेट से जीता था, दूसरा मैच छह रनों से हार गई थी। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं दोस्तों दोनों टीमों के बारे में। सबसे पहले bbs की चर्चा करेंगे तो bbs की तरफ से कौन से बेहतर पिक है उन पे नजर रखना। पहला नाम दोस्तों जहीर अब्बास ओपन करने आएंगे, 20 रन और 6 रनों का स्कोर किया था। ओपन करने आएंगे तो ओपन के दृष्टिकोण से देखा जाए तो आप इन्हें टीम में जगह दे सकते हैं। बाकी मैच में उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहा, 18 का एवरेज है, दो बार ड्रीम टीम में जगह मिली है और 37 इनका एवरेज पॉइंट रहा है। इसके बाद अगला नाम है दोस्तों मोहम्मद शफीउल्लाह खादिम का। इन्होंने दो मैचों में से अगर देखा जाए तो 22 रन का स्कोर किया, यहाँ 6 रनों का स्कोर किया था और साथ में एक ओवर की गेंदबाजी की। इनकी बल्लेबाजी की मैं आपको बता दूं कि दोस्तों मैंने इन्हें बैटिंग करते हुए देखा था, थोड़ा सा क्रिकेटिंग शॉट्स देखने मिले हैं, बैट पर बहुत अच्छे से ले रहे थे। तो ये प्लेयर ऐसा है कि आप इनसे स्कोर की उम्मीद कर सकते हो, ये आपको बड़ा स्कोर करके दे सकते हैं। तो जीएल में आप चाहें तो इन्हें अपना वाइस कैप्टन भी पिक कर सकते हो। हालांकि ये गेंदबाजी करते हैं, पिछले मैच में सिर्फ एक ओवर करी, उससे पहले गेंदबाजी करी नहीं थी। वैसे देखा जाए तो चौदह पारियों में इनके खाते में बारह विकेट है।
और बैटिंग से 216 रन है जिसमें 19 का एवरेज है। एक बार ड्रीम टीम में जगह बनी है, 25 इनका एवरेज पॉइंट है। नंबर तीन पे आपको मिलेंगे हरून खान। हरून खान दोस्तों लास्ट मैच में 49 का स्कोर किया, उससे पहले 9 रनों का स्कोर किया था। बैटिंग में उतने ज़्यादा बेहतर मुझे लगे नहीं है, हालांकि इन्होंने 13 मैचेस में 29 के एवरेज को मेंटेन किया है क्योंकि मैक्सिमम मैचेस में नॉट आउट थे और 13 विकेट इनके खाते में शामिल है और जिसमें से एक बार इन्होंने तीन से ज़्यादा विकेट भी निकाले हैं। तो दोस्तों इस बात का ध्यान रखिएगा, इनका बेस्ट तीन विकेट है। ये आपके दोस्तों काफ़ी सारे लोगों के कैप्टन मिल जाएंगे। हारून खान बहुत सारे लोगों के कैप्टन रहेंगे, हालांकि मैं इन्हें अपना वाइस कैप्टन पिक करने वाला हूं और इनका जो एवरेज पॉइंट निकल कर आया है वो अड़सठ के आसपास है। नंबर चार पर है असद मोहम्मद। असद मोहम्मद पावर प्ले में गेंदबाजी कर रहे हैं, दोनों मैचेस में अच्छी बैटिंग की है, 25 और 24 रनों का स्कोर किया है। हालांकि दोस्तों पिछले मैच में गेंदबाजी करने का मौका नहीं मिला, लेकिन उसके पहले जब इन्होंने दो ओवर की गेंदबाजी की थी तब इन्हें विकेट नहीं मिल पाया था। अभी तक दोस्तों देखा जाए तो इन्होंने दो पारियों में उनचास रनों का स्कोर किया है और दो बार इन्होंने ड्रीम टीम में जगह बनाई है। फिर दोस्तों यहाँ से अगला नाम है करणजीत बरार का। करणजीत बरार 11 मैचेस 29 रन और 9 का एवरेज है। दो मैचेस में एक बार ड्रीम टीम में जगह बनाई है और पांच इनका एवरेज पॉइंट है। इन्हें अभी आपको टीम में रखने की आवश्यकता नहीं है। विक्रमजीत सिंह दोनों मैचेस में दोस्तों दो दो ओवर की गेंदबाजी की है। लास्ट मैच में चार विकेट निकाले, उससे पहले एक विकेट इन्होंने निकाला था और टोटल देखा जाए तो 11 पारियों में 12 विकेट इनके खाते में शामिल हैं और 4 विकेट 11 रन देकर इनका हाईएस्ट है। दोनों मैचेस में ड्रीम टीम में जगह बनाई है और 94 इनका एवरेज पॉइंट है। ये प्लेयर आपकी टीम में रहेगा। इसके बाद नईम अख्तर कुछ भी करने का भी मौका नहीं मिला, इन्होंने अभी तक 13 मैचेस में 12 रनों का स्कोर किया है। फिर आते हैं दोस्तों यहाँ से खुर्रम इलियास पे, इन्हें भी अभी तक कुछ करने का मौका नहीं मिला। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पे है मियाँ खेल, इन्होंने पहले मैच में दो विकेट निकाले, दूसरे में तीन विकेट निकाले, टोटल पांच विकेट निकाल चुके हैं, अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, तो इन्हें आप अपना चाहो तो कैप्टन पिक कर सकते हो। हालांकि इन्हें बैटिंग करने का मौका नहीं मिलेगा, ये ध्यान रखिएगा। Haroon Khan batting plus bowling दोनों करेंगे क्योंकि नंबर तीन पे आ रहे हैं, ये आपको मिलेंगे नंबर नौ पे, लेकिन इनकी गेंदबाजी थोड़ी सी बेहतर है। अगर बाई चांस हारून खान अपना विकेट जल्दी देते हैं तो दोस्तों तब उस कंडीशन में ये आपके लिए एक अच्छे पिक बनेंगे। इसके बाद दोस्तों रंजीत राणा सिंह है, यहाँ आप देखेंगे दो पारी में एक विकेट, दो पारी में तीन विकेट इन्होंने यहाँ निकाले। दोस्तों इस टीम की गेंदबाजी बहुत अच्छी, ध्यान रखिएगा कि जो बीबीएस है इसकी गेंदबाजी बहुत अच्छी है, ये आपको गेंदबाजी से अच्छा परफॉर्मेंस करके देगी, सामने वाली टीम के आठ से नौ विकेट तक भी निकाल सकते हैं। फिर दोस्तों यहाँ से राजविंदर सिंह है, लास्ट मैच में इन्हें कुछ भी करने का मौका नहीं मिला। अब हम बात करते हैं जो दूसरी टीम है उसके बारे में। दोस्तों ध्यान रखिएगा इस टीम के अभी पूरे ग्यारह प्लेयर्स के रिकॉर्ड्स अवेलेबल नहीं है, बहुत तलाशे बहुत ढूंढा लेकिन सारे प्लेयर्स के रिकॉर्ड नहीं मिले। जितने प्लेयर्स के रिकॉर्ड्स अवेलेबल हैं वो आपके सामने यहाँ पर मैं दे देता हूँ। तो आप देखेंगे पहला नाम है दोस्तों यहाँ पे श्री राम का, इन्होंने दो विकेट यहाँ निकाले, एक विकेट यहाँ था जो इनका लास्ट फॉर्म था जिसमें एक विकेट यहाँ पर भी है। कुल मिलाकर आठ विकेट और अड़तीस रनों का स्कोर किया है। आप इन्हें अपनी टीम में जगह दे सकते हैं क्योंकि दोस्तों बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करके दे सकते हैं।
इसके बाद अमय पटोले हैं, अमय पोटाले कह सकते हो आप, जहाँ पे आप विकेट देखेंगे यहाँ एक विकेट है। इन्होंने अभी तक चार पारियों में एक विकेट निकाला है और पंद्रह के एवरेज के साथ में बहत्तर रनों का स्कोर किया है। फिर है दोस्तों रोहित नारायणन। रोहित नारायणन आपको बैटिंग सेक्शन में मिलेंगे। इन्होंने आठ मैचेस में 89 रनों का स्कोर किया है और तेरह का इनका एवरेज है। फिर श्रीनिवास हैं दोस्तों, श्रीनिवास जो है ये आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में मिलेंगे और आप यहाँ देख सकते हो कि इन्होंने गेंदबाजी की है। यहाँ आप देखोगे दो विकेट है, यहाँ दो विकेट इन्होंने निकाले, टोटल आठ पारियों में आठ विकेट है। तो दोस्तों जहीर अब्बास, हाँ जहीर अब्बास ही नाम है शायद, हम देख लेते हैं एक बार कंफर्म कर लेते हैं क्या नाम है इनका। हाँ दोस्तों जहीर अब्बास और रोहित नारायणन, ये दोनों आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में मिलेंगे। अब अब्बास जो हैं वो सिर्फ आपको बल्लेबाजी करके देंगे, लेकिन ये बैटिंग भी आपको करके दे सकते हैं, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है श्रीनिवास नरेश कुमार का, तो इस पर आप फोकस कर सकते हो। बहुत कम लोग इन्हें अभी टीम में जगह दे रहा है। इसके बाद अगला नाम है अरविंद का। अरविंद ने भी दोस्तों बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों की है। दोस्तों इतना लंबा नाम शायद मैं नहीं बोल पाऊंगा, अरविंद पे आप ध्यान रखिएगा। दो विकेट यहाँ है, यहाँ विकेट नहीं मिला, यहाँ एक विकेट निकाला है, टोटल छः पारियों में पाँच विकेट है। बैटिंग से उतने खास नहीं रहे। और फिर इसके बाद दोस्तों विजय है, इन्होंने बैटिंग की है, एक चौबीस दो तीन रनों का स्कोर है और सत्रह का इनका एवरेज। और लास्ट में है निखिल पाटिल, लगातार विकेट निकाले हैं, हर एक मैच में आप एक विकेट देख सकते हो। एक बार इन्होंने तीन विकेट से ऊपर भी निकाले और टोटल दस विकेट इनके खाते में शामिल हैं। और फिर दोस्तों केसावा मोटाटी हैं, केसावा मोटाटी को काफ़ी सारे लोगों ने टीम में रखा हुआ है, हालांकि इनका उतना अच्छा परफॉर्मेंस मुझे दिखा नहीं है। लगातार आप जीरो देख सकते हो और छः ओवर की गेंदबाजी में अभी तक इन्हें विकेट नहीं मिल पाया है। अब दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टनसी की जो चॉइसेस हैं, अगर मैं आपको बताऊं तो अभी हमारा जो पूरा फोकस है वो रहेगा सामने वाली टीम की तरफ। लेकिन अगर आप जीएल की बात कर रहे हैं दोस्तों, वैसे तो जो हमारे कप्तान उपकप्तान रहेंगे मैं आपको दिखा देता हूं। एक नाम आप हरून खान पे फोकस करेंगे। हरून खान के बाद दोस्तों आपके पास जो अगला नाम है, यहाँ से आप थोड़ा सा नीचे आएंगे तो आप फरमाउल्ला मियाँ खेल पे थोड़ा सा फोकस करके चलिएगा। और थोड़ा सा डिफरेंशियल अगर जाना चाहते हो तो आप मोहम्मद शफीउल्ला खादिम को अपना कैप्टन वाइस कैप्टन पिक कर सकते हैं। अब अगर हम देखें ओपोनेंट में कौन सी ऐसे प्लेयर्स हैं जिन्हें आप बना सकते हैं, तो दोस्तों थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ आप देखिएगा पहला नाम दोस्तों जिसे आप अपना कैप्टन वाइस कैप्टन पिक कर सकते हो उसमें श्रीनिवास नरेश कुमार हैं। इनकी गेंदबाजी काफ़ी हद तक बेहतर रही है। और एक आप श्री राम को पिक कर सकते हैं, ये ये तो आपको ओपन करते हुए भी नज़र आ सकते हैं, तो इसलिए ये आपके जीएल में अच्छे कैप्टन वाइस कैप्टनसी का काम कर सकते हैं। अब हम दोस्तों यहाँ से टीम कॉम्बिनेशन की बात कर लेते हैं, जो कॉम्बिनेशन हमने तैयार किया है। यहाँ आप देखिएगा एस नरेश कुमार को मैंने टीम में रखा है, काफ़ी सारे लोग जहीर अब्बास को रख रहे हैं। फिर यहाँ पे दोस्तों अरविंद हमारी टीम में है, फिर नारायणन को टीम में जगह दी है, एस सुंदर हैं, हरून खान वाइस कैप्टन है, एम शफीउल्ला। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जी विक्रमजीत मियाँ खेल और आर राणा सिंह और साथ में एन पाटिल को हमने टीम में रखा हुआ है। और ऐसा ही कुछ कॉम्बिनेशन आपको यहाँ मिल जाएगा। हालांकि दोस्तों मैंने कैप्टन वाइस कैप्टन जो है वो पलट के रखे हुए हैं, शायद नेटवर्क इशू आया, ठीक है, ये देखिएगा दोस्तों, कैप्टन वाइस कैप्टन को थोड़ा सा मैंने पलट कर दिया है। आप चाहे तो इन्हें रोटेट कर सकते हैं, आप इन्हें अपना कैप्टन बना लेना, क्योंकि लगभग पचास परसेंट लोग इन्हें अपना कैप्टन कर रहे हैं। तो थोड़ा सा दूसरों से अलग हटके जाने के लिए मैंने सिर्फ इतना किया है, ऐसा कोई विशेष रीज़न नहीं है कि मैं हारून खान को क्यों अपना कैप्टन नहीं कर रहा हूँ, ये ध्यान रखिएगा। और दोस्तों अगर कोई भी बदलाव होगा तो मैं आपको शायद नेटवर्क इशू आ रहा है, अगर दोस्तों कोई भी बदलाव होगा हमारी टीम में वो आपको मैं Telegram पे अपडेट कर दूंगा, तो वहाँ आप लोग मेरे साथ में रहिएगा। आप लोगों से मेरी अगली वीडियो में मुलाकात होगी दोबारा से, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत।